नमो नारायण। जय गौ माता, वंदे मातरम, मां भारती को प्रणाम और हृदय से ओम शम शनिश्चराय नमः। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, परमात्मा के चरणों में सेवा को जो अवसर मिला है मुझे, राष्ट्र सेवा का जो मौका मिला है मुझे, ये मेरे जीवन का सबसे बड़ा सौभाग्य है। गुरु महाराज जी की कृपा से परमात्मा के चरणों में रहते हुए राष्ट्र को जागृत करना मेरा धर्म और कर्तव्य है। मैं खाली एक बात हर रोज इस प्रोग्राम में कहता हूं और वो है अनुभव। उस शांति का अनुभव, उस ज्ञान का अनुभव, उस परमानंद का अनुभव, उस जीवन स्रोत का अनुभव जिसकी वजह से हम हैं, उसे जरूर करना चाहिए। हमारे जीवन में हमारे भीतर की शांति का अनुभव करना हमारे लिए सबसे बड़ा महत्वपूर्ण कार्य है। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, बात करते हैं 1 सितंबर 2023 के राशिफल और पंचांग की। राशिफल पे आऊं उससे पहले आज का पंचांग। भाद्रपद मास कृष्ण पक्ष की द्वितीया, विक्रम संवत 2080 भाद्रपद मास की 16 प्रविष्टि, शक संवत 1945 भाद्रपद 10, तदनुसार शुक्रवार 1 सितंबर 2023 शुद्धकालीन तिथि द्वितीया है। तिथि का जो समाप्ति काल है रात्रि ग्यारह बजकर पचास मिनट पर और अगली तिथि होगी तृतीया। शुद्धकालीन योग धृति योग है। योग का समाप्ति काल 1 सितंबर दोपहर एक बजकर दस मिनट, अगला योग शूल होगा। शुद्धकालीन करण तैतिल करण है। करण का समाप्ति काल दोपहर एक बजकर तीस मिनट, अगला करण गर होगा। शुद्धकालीन नक्षत्र पूर्व भाद्रपद नक्षत्र, नक्षत्र स्वामी बृहस्पति देव है। नक्षत्र का जो समाप्ति काल है वो दोपहर दो बजकर छप्पन मिनट, अगला नक्षत्र उत्तर भाद्रपद और नक्षत्र स्वामी शनिदेव। यानी आज चंद्रदेव, बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करेंगे और चंद्रदेव आज कुंभ राशि में संचरण कर रहे हैं। आज के जो ग्रह योगायोग है, प्रातःकालीन लगन सिंह लगन है। सिंह राशि में सूर्यदेव और बुधदेव, कुंभ राशि में चंद्रदेव और शनिदेव, कन्या राशि में मंगलदेव, मेष राशि में राहुदेव और बृहस्पति देव, कर्क राशि में शुक्रदेव और तुला राशि में केतुदेव। यह ग्रहों का संचरण और इसी आधार पर 1 सितंबर 2023 का मैंने राशिफल लिखा है। आज का जो अभिजीत मुहूर्त है वो सुबह ग्यारह बजकर छप्पन मिनट से लेकर दोपहर बारह बजकर छियालीस मिनट तक, अवधि 50 मिनट है और यही 50 मिनट आज के दिन सबसे शुभ कार्य करने का सबसे उत्तम मुहूर्त है। कोई भी नया और शुभ कार्य जिस कार्य में चिरकाल तक आपको लाभ लेना है उसे अभिजीत मुहूर्त में करें और अभिजीत मुहूर्त भगवान श्री हरि को अति प्रिय है।
आज का लाभ का चौगड़िया सुबह सात बजकर चौंतीस मिनट से लेकर सुबह नौ बजकर दस मिनट, अमृत का चौगड़िया सुबह नौ बजकर दस मिनट से लेकर सुबह दस बजकर पैंतालीस मिनट तक, सुबह का चौगड़िया दोपहर बारह बजकर इक्कीस मिनट से लेकर दोपहर एक बजकर सत्तावन मिनट तक रहेगा। आज का जो राहु काल है प्रातः साढ़े दस से लेकर बारह बजे तक। राहु काल के दौरान शुभ कार्य करना, सौदा करना, पूंजी निवेश करना अनुकूल और उचित माना नहीं गया। सलाह मेरी और मर्जी आप। यात्रा उत्तर दिशा की ठीक रहेगी और आज के दिन मीठा दही का सेवन करते हुए यात्रा पर निकलेंगे तो यात्रा में कष्ट कम आएगा। फिर दर्शकों मित्रों साथियों, समय, साधन, परिस्थितियां और काल में बहुत परिवर्तन आया है। आज के दिन यात्रा के अति आधुनिक साधन उपलब्ध है, इसलिए किसी भी दिशा में यात्रा करें, मेरी ओर से कोई बंधन नहीं है। हाँ, जब आप आज के दिन यात्रा के लिए घर से बाहर निकलें तो पहले सात कदम उत्तर दिशा की ओर जाए। इष्ट देवता, कुल देवता, पितृ देवता का ध्यान करते हुए मंगलमय यात्रा की कामना के साथ राइट टर्न लीजिए और यात्रा पे जाइएगा, यात्रा में कष्ट कम आएगा। नमो नारायण। मेरा एक छोटा सा निवेदन है मित्रों और साथियों, आप सभी लोग शनिधाम का जो नंबर है, गौशाला का नंबर है, उस पर आप फोन करते हैं। जो लोग वहां काम करते हैं उनका ऑफिस का अपना एक टाइम है। आपके फोन जो उठाए जाएंगे वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे के बीच में उठाए जाएंगे। इसलिए मेरा निवेदन है कि आठ बजे के बाद आप फोन नहीं करें। आपके फोन इस बात की फिर वहां जानकारी आपको कोई नहीं देगा। तो जो भी जो शनिधाम के नीचे नंबर आ रहे हैं गौशाला के, इन नंबरों पर संपर्क जो होगा वो सुबह नौ बजे से लेकर शाम आठ बजे तक की होगा। इस बात का ध्यान रखिएगा। प्रिय दर्शकों मित्रों साथियों, एक सितंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो मेरी ओर से आपको हार्दिक शुभकामनाएं। आपका जीवन खुशियों से भरा रहे, शनिदेव की श्री चरणों में मेरी प्रार्थना। मित्रों साथियों, एक सितंबर आपका जन्मदिन या फिर शादी की सालगिरह, तो ये जो उपाय है ना, ये पूरे वर्ष भर आपको लाभ और सफलता देगा। यदि आपकी शादी की सालगिरह है तो पति पत्नी दोनों इस उपाय को करें। अगर आपका जन्मदिन है तो इस उपाय को आप स्वयं खुद करें। आज के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत ब्रह्म मुहूर्त में श्रद्धापूर्वक भगवान लक्ष्मी नारायण का पंचोपचार पूजन करें। धूप दीप नैवेद्य पुष्प और अक्षत अर्पित करें। शुद्ध जल से स्नान कराएं। तत्पश्चात गाय के कच्चे दूध में थोड़ा सा गंगा जल, थोड़ी सी मिश्री, थोड़ा सा केसर डालकर पुनः ओम नमो भगवते वासुदेवाय नमः इस मंत्र का जाप करते हुए अभिषेक करें। पुनः स्वच्छ जल से स्नान कराएं और श्वेत रंग की मखमली पोशाक पहनाएं। पुनः श्रद्धापूर्वक चंदन की धूप जलाए। किसी शुद्ध पात्र में कच्चा दूध भरकर भगवान श्री हरि विष्णु के सामने रख दे। एक पर पाठ श्री हरि विष्णु की विष्णु सहस्त्र नामावली का पाठ करें। तत्पश्चात ये दूध कुत्ते को पिला दे। लगातार हर शुक्रवार को ये उपाय करो, साल भर करें। कैरियर, कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में कोई भी परेशानी और विघ्न होगा उससे आपको छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। अब मैं आपके राशिफल की बात करूंगा। ये जो राशिफल है वो आपके नाम राशि, आपकी चंद्र राशि पर आधारित है। राशिफल पुरुषों के लिए भी है, महिलाओं के लिए भी, बुजुर्गों के लिए, बच्चों के लिए। सबसे पहले मेष राशि की बात करूंगा। लाभ भाव में, ग्यारहवें भाव में, आय भाव में चंद्रदेव का संचरण है और चंद्रदेव आज बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें, समय उत्तम रहेगा। सामाजिक सर्कल बहुत अच्छा रहेगा। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय में लेन देन के उत्तम अवसर मिलेंगे और लेन देन के कार्य पूर्ण होंगे। आर्थिक लाभ से जमा पूंजी बढ़ेगी। साहसिक कार्य में सफलता हासिल करेंगे। कानूनी झंझटों से राहत मिलेगी। शत्रु परास्त होंगे और आजीविका में मेहनत और परिश्रम और संघर्ष का पूर्ण लाभ धन के रूप में प्राप्त होगा। आप युवा है, विद्यार्थी हैं, जो आप मेहनत करें, जो आप परिश्रम कर रहे हैं, लाभ प्राप्ति के लिए सारे प्रयास जो आप करें वो सफल होंगे। रोजगार के साधन उपलब्ध होंगे। कैरियर और कामकाज संबंधी परेशान से मुक्ति मिलेगी और समय सुफलों का संकेत दे रहा है, चाहे वो शिक्षा का क्षेत्र हो, चाहे कैरियर का क्षेत्र। क्या करें, अपनी जिम्मेदारियों को स्वीकार करें आज के दिन। क्या ना करें, दूसरों के कार्य में रुकावट न डालें। शुभ अंक चार, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पास पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत दे रहे हैं मेष राशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः। आज मैं शुक्रवार का दिन है, महालक्ष्मी के सारे बीज मंत्रों का जाप बताऊंगा। प्रत्येक राशि के लिए अलग अलग मंत्र का जाप प्रातःकाल नित्य कर्म नियुक्त स्नान उपरांत सर्वप्रथम महालक्ष्मी जी का श्रद्धापूर्वक पंचोपचार पूजन करें। शुद्ध देसी घी का दीपक जलाए। एक माला या तीन माला इस मंत्र का जाप करके घर से बाहर निकलेंगे तो आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, परेशान से मुक्ति मिलेगी और दिन अच्छा बीतेगा। तो मेष राशि वालों, ओम श्री ह्रीम क्लीम महालक्ष्मी नमः इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृषभ राशि, दसम भाव में चंद्रदेव, दसम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। सितारे लाभ, सफलता और खुशी का अच्छा संकेत। दसम भाव कर्म स्थान है। कैरियर, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय के उत्तम अवसर प्राप्त होंगे। कामकाज, कारोबार, नौकरी संबंधी परेशानी से मुक्ति मिलेगी। कामकाज का विस्तार होगा। पूंजी निवेश या समझौते से विशेष लाभ के अवसर होंगे। रहन सहन, खान पान पर आप एक विशेष आपका स्तर ऊंचा होगा और ऊपर उपहार की प्राप्ति होगी, भेंट की प्राप्ति होगी और कारोबारी यात्रा का अवसर भी मिलेगा और यात्रा बड़ी लाभदायक रहेगी। आज युवाओं के महत्वपूर्ण कार्य सिद्ध होंगे। प्रतिद्वंदियों से भी आप प्रशंसा के पात्र बनेंगे। देश विदेश से कैरियर और कारोबार संबंधी अच्छे संबंध बनेंगे। प्रतियोगिता और परीक्षा में मनोनुकूल सप्ताह और शिक्षा के क्षेत्र में उत्तम अवसर मिलेगा। क्या करें, यदि कोई व्यवसाय में, कामकाज में, कारोबार में कोई नया प्रस्ताव आ रहा है तो पारिवारिक रजामंदी लेकर स्वीकार जरूर करें। क्या ना करें, स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग हरा, भाग्य आपके पक्ष में सत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। वृषभ राशि वालों, ओम ह्रीम श्रीम क्लीम हंसो जगत पुरुषोत्तम नमः इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मिथुन राशि। मिथुन राशि वालों के लिए नवम भाव में चंद्रदेव का संचरण है और नवम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। भाग्य स्थान में चंद्रदेव का संचरण उत्तम लाभ, सफलता, खुशी और आगे बढ़ने का संकेत है। मनोबल मजबूत होगा, मनो आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, सामाजिक वर्चस्व बढ़ेगा और संस्थान देगा उत्तम अवसर। आज सत्संग का लाभ मिलेगा, सज्जन पुरुषों का साथ मिलेगा, सोच सकारात्मक रहेगी, समाज में मान सम्मान में वृद्धि होगी, संतान के ओर से भी अनुकूल समाचार प्राप्त होकर मन प्रसन्न रहेगा, लोकहित के कार्य में शामिल होंगे, सामाजिक सरोकार अच्छा रहेगा, अपनों का सहयोग मिलेगा और मन में शुभ विचार उत्पन्न होंगे। कारोबारी स्थिति का सुधार भी होगा। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, आपके मधुर व्यवहार की वजह से मित्रों का पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। उच्च अधिकारी से मधुर संबंध बनेंगे। शिक्षा और कैरियर में पूर्ण सफलता रहेगी और देश विदेश से कैरियर और कारोबार संबंधी सफलता के अच्छे अवसर मिलेंगे। क्या करें? वरिष्ठ जनों से मेलजोल बढ़ाए। क्या ना करें? धन और समय का अपव्यय ना करें। शुभ अंक सात, शुभ रंग क्रीम, भाग्य आपके पक्ष में पैंसठ परसेंट लाभ का संकेत है मिथुन राशि वालों। ओम ह्रीम श्रीम नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। अब बात कर्क राशि की करूंगा, लेकिन कर्क राशि की बात करूं उससे पहले आज का उत्तम उपाय। यदि आपके कैरियर में, कारोबार में, नौकरी में धन संबंधी परेशानियों का सामना करना पड़ रहा हो, आपके जीवन में परिश्रम और संघर्ष के बावजूद भी मां लक्ष्मी की कृपा नहीं हुई, तो अपने घर में कमल पर विराजमान मां लक्ष्मी का श्री विग्रह अंगुष्ठ प्रमाण या चित्र स्थापित करें, अच्छा रहेगा। दुकान, ऑफिस और फैक्ट्री में खड़ी मां लक्ष्मी की श्री विग्रह स्थापित करिए, जिसमें मां लक्ष्मी खड़ी हो ऐसा श्री विग्रह स्थापित करिए, आपके लिए बड़ा उत्तम रहेगा। और शुक्रवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत श्रद्धापूर्वक मां लक्ष्मी का पूजन करें। ओम पदम मालाय नमः इस मंत्र का जाप करते मां लक्ष्मी के श्री चरणों में एक सौ आठ मोगरे के पुष्प अर्पित करें। संपूर्ण धन संबंधी परेशान से छुटकारा मिलेगा। नमो नारायण। बात कर्क राशि की करते हैं। कर्क राशि वालों के लिए चंद्रदेव अष्टम भाव में बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत दे। मेहनत, परिश्रम, संघर्ष के बावजूद भी सफलता के अवसर कम आएंगे, इसलिए धैर्य और संयम से काम करना। वाणी पर संयम रखें, जल्दबाजी में कोई निर्णय नहीं ले। घर परिवार में संतुलन बनाकर रखना बहुत जरूरी है। आप शादीशुदा है तो जीवन साथी के साथ कलह नहीं हो, समझौतावादी नीति अपनाएं। नक्षत्र गणना इस बात का संकेत है कि घर और परिवार में कलह की संभावना है, बनते हुए कार्य बिगड़ेंगे, विरोधी हानि पहुंचाने का प्रयास करेंगे और खर्चों में बढ़ोतरी होगी और माता के स्वास्थ्य को लेकर भी प्रतिकूलता का संकेत नजर आ रहा है। नक्षत्र गणना थोड़ा सा परेशानी का संकेत दे रही है, थोड़ा सा सावधानी जरूरी। आज आलोचना का सामना करना पड़ सकता है, कोई झूठा आरोप भी लग सकता है। नैतिकता का दामन पकड़ कर रखे।
और धैर्य से काम करें। क्या करें? कामकाज हो, चाहे नौकरी हो, चाहे कारोबार हो, सतर्कता बहुत जरूरी है आज आप। क्या ना करें, जल्दबाजी में कोई निर्णय ना करें। शुभ अंक चार, शुभ रंग सफेद, भाग्य आपके पास चालीस परसेंट लाभ का संकेत है। कर्क राशि वालों, ओम श्रीम श्रीये नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। और ये, ये इस मंत्र का जाप ब्रह्म मुहूर्त में करिएगा और तीन माला जरूर करिएगा, कष्ट और परेशान से मुक्ति मिलेगी। नमन बात करते हैं सिंह राशि, सप्तम भाव में चंद्रदेव, सप्तम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। सप्तम भाव साझेदार है, व्यापार है, कारोबार है, जीवन साथी है। तो ग्रह गोचर की शुभ दृष्टि से कारोबार में, कामकाज में, व्यवसाय में आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता के अच्छे संकेत नजर आ रहे हैं। व्यवसाय विस्तार के अवसर मिलेंगे, देश विदेश से नए कारोबारी अनुबंध लाभप्रद साबित होंगे, साहस और पराक्रम बढ़ेगा, शुभ कार्य की योजना बनेगी, ये योजना आगे चलकर आपके लिए लाभदायक रहेगी। स्वजनों से मेल मिलाप बढ़ेगा और मन प्रसन्न रहेगा। युवा और विद्यार्थियों के लिए उत्तम अवसर है। युवा यदि बेरोजगार तो रोजगार मिलेगा और नौकरी में तो उन्नति का अवसर प्राप्त होंगे। कारोबारी यात्रा युवाओं के लिए उत्तम रहेगी। आपसी रिश्तों की वजह से पारिवारिक, कारोबारी और कैरियर और सामाजिक परेशानी से मुक्ति मिलेगी और शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। क्या करें? कार्य कैसा भी हो, साहसपूर्वक हिम्मत से उस कार्य में डटे रहे। क्या ना करें, कार्य क्षेत्र पर लापरवाही ना करें। शुभ अंक दो, शुभ रंग गोल्डन, भाग्य आपके पक्ष में साठ परसेंट लाभ का संकेत है सिंह राशि वालों। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम नमो भगवती माहेश्वरी अन्नपूर्णे स्वाहा। ओम ह्रीम श्रीम क्लीम नमो भगवती माहेश्वरी अन्नपूर्णे स्वाहा। इस मंत्र का आज तीन माला जाप करना अति उत्तम रहेगा आर्थिक दृष्टिकोण से। नमन बात करते हैं कन्या राशि, छठे भाव में चंद्रदेव, छठे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। सितारों की चाल अनुकूल है। रुके हुए सरकारी और गैर सरकारी कार्य बनेंगे। सरकार में आपका वर्चस्व बढ़ेगा, नौकरी में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा और कारोबार में धन प्राप्ति के उत्तम अवसर है। शुभ समाचार की प्राप्ति होगी, आर्थिक पक्ष सबल होगा, भूमि भवन वाहन खरीदने के अवसर है और माता पिता का पूर्ण सहयोग और आशीर्वाद बना रहेगा। कैरियर में सफलता के अच्छे अवसर है युवाओं के लिए। देश विदेश से कैरियर संबंधी शुभ समाचार मिलेंगे, नई मैत्री संबंध लाभदायक रहेंगे। घर परिवार में मांगलिक कार्य संपन्न होगी और यात्रा में उत्तमता रहेगी और शिक्षा के क्षेत्र में अपनों का साथ मिलेगा। क्या करें? माता पिता की आज्ञा का पालन करें। क्या ना करें, किसी से भी कटु वचन ना बोले। शुभ अंक आठ, शुभ रंग नीला, भाग्य आपके पचहत्तर परसेंट लाभ का संकेत है। कन्या राशि वाले ओम ह्रीम पद्मई स्वाहा, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन और बात करते हैं तुला राशि, पंचम भाव में चंद्रदेव है और पंचम भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण कर रहा है। नक्षत्र का इस बात का संकेत दे रहे हैं कि कामकाज, कारोबार, नौकरी, व्यवसाय, समाज और परिवार में संतुलन बनाना बहुत जरूरी है। अत्यधिक आत्मविश्वास से बचे, अकारण क्रोध नहीं करें और अग्रेशन पर काबू रखें। जहां तक कैरियर, कारोबार, नौकरी का मामला है, मेहनत और परिश्रम का पूर्ण फल मिलेगा, आवश्यकताओं की पूर्ति होगी, लेन देन के मसले ठीक रहेंगे और किसी सामाजिक कार्य को करने का अवसर भी मिलेगा।
आपको अपना विचार करने का, आप, आपको अपना विचार व्यक्त करने का पूर्ण अवसर मिलेगा। बुजुर्गों की सलाह से रुके हुए काम बनेंगे, धन की प्राप्ति होगी, लेकिन वाणी पर संयम चाहिए। भावुकता से बचना बहुत जरूरी है। भावनाओं में बहकर निर्णय नहीं ले। कारोबार के क्षेत्र में संयमपूर्वक कार्य करें। युवा अपनी लक्ष्य के प्रति सजग रहेंगे तो अनुकूल परिणाम प्राप्त होंगे। क्या करें? कोई भी कार्य पारिवारिक रजामंदी से करें। क्या ना करें? अपनों से बैर भाव ना करें। शुभ अंक एक, शुभ रंग भूरा। भाग्य आपके पास साठ परसेंट लाभ का संकेत है तुला राशि वालों। ओम नमः कमल वासने ही स्वाहा, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं वृश्चिक राशि। चतुर्थ भाव में चंद्रदेव है और चतुर्थ भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय प्रतिकूलता, परेशानी और कष्ट का संकेत है। परिवार में आज कलह नहीं हो, इस बात पर आपको गौर करना पड़ेगा। परिवार के सभी सदस्य एक साथ बैठे, पारिवारिक समन्वय रहे, समझौतावादी नीति अपनाइएगा। नक्षत्र गणना कष्ट का संकेत दे रही है, कलह का संकेत दे रही है, धनहानि का संकेत दे रही है, इसलिए पारिवारिक समन्वय और पारिवारिक सलाह से काम करेंगे तो अच्छा रहेगा। संतान पक्ष को लेकर थोड़ा सा कष्ट नजर आ रहा है, कार्यक्षेत्र में बाधा है, जो आपने सोचा आज पूरा नहीं हो पाएगा ऐसा लगता है। मानसिक खिन्नता और कष्ट की वजह से आज थोड़ा सा उदासी का वातावरण रहेगा और क्रोध पर काबू रखा तो आपके लिए अच्छा रहेगा। आप युवा हैं, विद्यार्थी हैं, बन, आज बने हुए कार्य बिगड़ सकते हैं साथियों। थोड़ी सी सावधानी कामकाज, कैरियर और एजुकेशन में भी चाहिए। क्या करें? अपनी वार्ता और कार्यों को गोपनीय रखना बहुत जरूरी है। क्या ना करें? किसी बाहरी व्यक्ति को घर की बातें ना बताएं। शुभ अंक सात, शुभ रंग मैरून। भाग्य आपकी तीस परसेंट लाभ का संकेत है वृश्चिक राशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम श्री नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं धनु राशि। तीसरे भाव में चंद्रदेव है और तीसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। ग्रह गोचर अनुकूल होगा। नक्षत्र का इस बात का संकेत साहस और पराक्रम में भी बढ़ोतरी होगी। छोटे भाई बहनों को सफलता मिलेगी। छोटे भाई बहनों को का कार्यों में पूर्ण सहयोग प्राप्त होगा। कम्युनिकेशन स्किल बहुत अच्छा होगा। अधिकारी वर्ग का सहयोग मिलेगा। सरकारी कार्यों में सफलता मिलेगी। देश विदेश में कारोबारी यात्राओं का अच्छा योग है और भेंट और उपहार की प्राप्ति का भी संकेत नजर आया। आज घर में धार्मिक या कोई मांगलिक कार्य जरूर संपन्न हो सकता है। आप युवा हैं, आप विद्यार्थी हैं, समय आपके लिए बड़ा महत्वपूर्ण है और लाभदायक है। देश विदेश से कामकाज, कारोबार, नौकरी के हिसाब से उत्तम अवसर और लाभ का संकेत है। विद्यार्थियों के लिए भी अच्छा संकेत मिला। शिक्षा के क्षेत्र में सफलता अवश्य मिली। क्या करें? अधूरे कार्य को पूर्ण करें। क्या ना करें? अनावश्यक वाद विवाद में ना पड़े। शुभ अंक छह, शुभ रंग पीला। भाग्य आपके पास पचासी परसेंट लाभ का संकेत है धनुराशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम क्लीम श्री सीतालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप करना अति उत्तम रहेगा। नमो नारायण। बात करते हैं अब मकर राशि की, लेकिन उससे पहले आज का उपाय।
बहुत से लोगों ने कहा साहब मां लक्ष्मी को प्रसन्न करने का कोई साधारण और छोटा सा उपाय बता दीजिए। मित्रों साथियों, लगातार ये 40 शुक्रवार करना है और शुक्रवार के दिन प्रातःकाल नित्य कर्म स्नान उपरांत सर्वप्रथम मां लक्ष्मी के श्री चरण में शुद्ध देसी घी का दीपक जलाएं सूर्य उदय से ठीक 12 मिनट पहले, और उसी समय किसी गरीब जरूरतमंद व्यक्ति को स्वच्छ श्वेत वस्त्र का दान सफेद दूध से बनी मिठाई के साथ दे दीजिएगा। लगातार 40 शुक्रवार कर दीजिएगा, मां लक्ष्मी प्रसन्न होगी और धन की प्राप्ति होगी। नमन। और बात करते हैं मकर राशि। दूसरे भाव में चंद्रदेव, दूसरे भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। स्वजनों के सहयोग और मेहनत और परिश्रम की वजह से रुके हुए सारे काम बने, कार्य में गति आएगी, आर्थिक पक्ष सुदृढ़ होगा, भाग दौड़ परेशानी से पीछा छूटेगा और समाज में आपका वर्चस्व बढ़ेगा। लेन देन के मसले ठीक रहेंगे, कारोबार के क्षेत्र में उत्तम अवसर और नौकरी में संतुलन बना रहे। लेकिन एक बात ध्यान रखिएगा, अधिकारों का नाजायज फायदा नहीं उठाना और जिम्मेदारी के प्रति सचेत नहीं रहे तो नुकसान हो जाएगा। शिक्षा के क्षेत्र में विद्यार्थियों को पूर्ण अवसर मिलेगा सफलता का, मेहनत और परिश्रम का लाभ मिलेगा और कैरियर और एजुकेशन के क्षेत्र में युवा और विद्यार्थियों को अच्छे अवसर के साथ साथ परिवार का सहयोग भी मिलेगा। क्या करें? प्रयास करें, मेहनत करें, संघर्ष करें, सफलता आपके साथ। क्या ना करें, अपने कार्यों के लिए दूसरों पर निर्भर ना रहे। शुभ अंक नौ, शुभ रंग ग्रे। भाग्य आपके पास साठ परसेंट लाभ का संकेत है। मकर राशि वालों, ओम ह्रीम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप करना आज उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं कुंभ राशि। लगन भाव में चंद्रदेव और लगन भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्र में संचरण। लगन आप स्वयं है, लगन आप स्वयं है, आपकी सोच है, आपका एटीट्यूड है, आपका व्यवहार है, आपका स्वास्थ्य है, आपके विचार है। तो नक्षत्र गणना पूर्णता आपके पक्ष में है। साहस और पुरुषार्थ में वृद्धि होगी, मनोकामना पूर्ण होगी, शत्रु अपने प्रयासों में विफल होंगे, परिवार और कामकाज में एक अच्छा संतुलन रहेगा और आर्थिक पक्ष की सुदृढ़ता से परिवार में खुशियों का वातावरण रहेगा। ऋण के लेन देन के कार्य में लाभ मिलेगा और जिस तरह के गृह योगायोग है स्वास्थ्य भी उत्तम रहेगा। ननियाल पक्ष से शुभ समाचार मिलेंगे। युवाओं के लिए तकनीकी क्षेत्र में सफलता के उत्तम अवसर है। युवाओं की आर्थिक स्थिति में सुधार होगा, मित्रों का सहयोग प्राप्त होगा, अध्ययन में आपका मन लगेगा और शिक्षा के क्षेत्र में आगे बढ़ने का मौका मिलेगा। हाँ, लेकिन व्यर्थ के भ्रमण से बचना चाहिए। क्या करें? आवश्यक है आज अपनों की सुध लेना, अपनों के साथ बैठकर अपनों की आवश्यकताओं पर ध्यान देना। क्या ना करें, बहुत जरूरी, किसी का नुकसान ना करें। शुभ अंक पांच, शुभ रंग पर्पल। भाग्य आपके अस्सी परसेंट लाभ का संकेत है कुंभ राशि वालों। ओम लंग लक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप करना उत्तम रहेगा। नमन। और बात करते हैं मीन राशि। मीन राशि वालों के लिए बारहवें भाव में चंद्रदेव है और बारहवें भाव में चंद्रदेव बृहस्पति देव और शनिदेव के नक्षत्रों में संचरण करें। समय की प्रतिकूलता से बने हुए कार्य बिगड़ सकते हैं। आज अपनों का सहयोग नहीं मिलेगा, परिवार में कलह की संभावना है, भूमि भवन वाहन में किया गया पूंजी निवेश मोटा नुकसान देगा। बहुत जरूरी आज असंतुष्टि की भावना आपको मुसीबत में डाले।
जो प्राप्त है वही पर्याप्त है, इस नीति को नहीं अपनाए तो नुकसान हो जाएगा। कार्य में जल्दबाजी नहीं करें, खर्चों पर अंकुश रखें और पारिवारिक रिश्तों की कदर करें, अनैतिक कार्यों से दूर रहें, अपने उत्तरदायित्व के प्रति लापरवाही नहीं करें, तथाकथित मित्र मंडली से सावधान रहे, अन्यथा परेशानी है। क्या करें? पारिवारिक व्यवस्था को बना के रहे और परिवार को अपने साथ रखें, क्योंकि मुसीबत में परिवार ही काम आता है। क्या ना करें, व्यर्थ के तर्क वितर्क में ना पड़े। शुभ अंक सात, शुभ रंग गुलाबी, भाग्य आपके पक्ष में केवल तीस परसेंट लाभ का संकेत है मीन राशि वालों। ओम श्रीम ह्रीम श्रीम कमले कमलाले प्रसिद्ध प्रसिद्ध श्रीम ह्रीम श्रीम ओम महालक्ष्मी नमः, इस मंत्र का जाप करना आज आपके लिए उत्तम रहेगा। नमो नारायण। प्रिय दर्शकों, मित्रों, साथियों, ये था बारह के बारह राशियों का राशिफल नक्षत्र गणनाओं के आधार पर आंकलन मेरा। मित्रों साथियों, न भय न भ्रम न भ्रांति न विवाद न तर्क, शकन उपनयन का अधिकार आपका था, आपका है, आप ही का रहेगा। मानो न मानो ये आपकी मर्जी। हाँ, आंकलन मेरा था और मेरे से कोई भूल हो गई हो तो दोनों हाथ जोड़कर क्षमा मांगता हूँ। आप सुखी रहें, आप स्वस्थ रहें, समृद्धिशील रहें। शनिदेव के चरणों में मेरी प्रार्थना। ओम नमो नारायण। राजस्थान का हर व्यक्ति जानता है कि daati maharaj गायों से बहुत प्यार करते हैं, बेटियों से बहुत प्यार करते हैं। हजारों सैकड़ों बेटियों के लिए, जीवन के लिए मैंने अपना संपूर्ण जीवन दिया है और ये मेरा शौक था, मेरी राष्ट्र की धरोहर थी और ये करना मेरा कर्तव्य और कर्म था। मैं आपको किसी वजह से नहीं सुना रहा हूँ, बस खाली बता रहा हूँ कि ये मेरा जीवन का लक्ष्य रहा है। मनुष्य हूँ और मानव होने के नाते मेरा कर्तव्य है कि मैं अपनी राष्ट्र की सेवा करूं। मैं इस राष्ट्र का नागरिक हूं। तीस सालों से मैं बेटी बचाओ और गौ सेवा में अपना जीवन इस राष्ट्र के साथ लगाया है। वर्तमान परिस्थितियां आर्थिक दृष्टिकोण से मेरी अनुकूल नहीं है। धन नहीं मांग रहा हूं कि मुझे आप पैसे दीजिए, नहीं, पहले भी कभी नहीं मांगा और अब भी मैं नहीं कह रहा हूं। और ये मेरा अहंकार नहीं है, क्योंकि धन को लेकर मैं राष्ट्र के सामने कभी नहीं आया था। हमेशा मैंने ये कहा कि साहब सेवा करिए आप, मैं भी सेवा करता हूं, आप भी सेवा करिए, धन नहीं चाहिए। लेकिन वर्तमान में जो आर्थिक परिस्थिति है वो मेरे को ये कहने के लिए मजबूर कर रही है कि शनिधाम गौशाला की गायें दुखी नहीं रहे, इसके लिए मुझे आपका सहयोग चाहिए। और सहयोग के लिए मैं स्वयं आपके साथ खड़ा हूं, आपकी समस्याओं के समाधान के लिए। भाई, आप अपनी जन्म कुंडली का अवलोकन कराना चाहते हैं, आप अपनी जन्म कुंडली बनाना चाहते हैं, आपको बहुत सी चीजों की जानकारी चाहिए, तो मैं आपके साथ खड़ा रहूंगा, पूरे साल खड़ा रहूंगा, जब तक जीऊंगा तब तक खड़ा रहूंगा। नंबर आ रहा है, इन नंबरों पर संपर्क करिए, आप मेरे से बात करिए, लेकिन इसकी एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था कर लीजिए। और इसीलिए मैंने कहा था कि भाई थोड़ा दिन इस समय मैं परेशानी में हूं और मेरी गायें चारों को लेकर थोड़ी सी परेशान हैं। ऐसा हृदय से आया, लोगों ने कहा कि राष्ट्र आपसे प्यार करता है daati maharaj, एक बार निवेदन करिए। तो मैं दान नहीं मांग रहा हूं, फिर भी मैं अभी भी मैं मेरा ये अहंकार नहीं है साथियों।
मेरा राष्ट्र सर्वोपरि है, मैं ये नहीं कह रहा हूं, मैं ये कह रहा हूं मैं परिश्रम करूंगा आपके लिए और परिश्रम के एवज में गायों के लिए चारे की व्यवस्था करिए। शनि भगवान आपकी रक्षा करे और आपका जीवन सदा खुशियों से भरा रहेगा, ऐसा मेरा निवेदन। और वे लोग जो सक्षम है, सामर्थ्यवान है और जिन्हें daati maharaj के ज्योतिषीय समाधान की आवश्यकता नहीं, तो उनको मेरा प्रणाम, क्योंकि बहुत से लोगों को मैंने देखा है पिछले एक महीने में लगभग लगभग 20 से 25-50 लोग ऐसे भी हैं जिन्होंने शनिधाम गौशाला में 2100 रुपया चारा कर दिया है। मैं उन सब के प्रति अपना आभार प्रकट करता हूं और ये सहयोग मैं जीवन भर याद रखूंगा। मित्रों, समय ऐसा है कि मेरी परिस्थिति आर्थिक दृष्टिकोण से अनुकूल संकेत नहीं दे रही है, इसलिए मैंने राष्ट्र से कहा कि शनिधाम गौशाला में परेशानी नहीं चाहिए। सरकार सपोर्ट कर रही है, अपनी सीमाओं में रहते हुए जो सरकार करती है, लेकिन उसे पूरा नहीं पड़ता है, ये आप भी जानते हैं। शासन की अपनी एक सीमा है और अपनी मर्यादा है, और शासन के पास और बहुत से काम है, लेकिन फिर भी मैं आप सभी का धन्यवाद देते हुए हृदय से पुनः एक बार निवेदन करना चाहता हूं कि आपको लगता है कि daati maharaj के साथ शनिधाम गौशाला में खड़ा रहना है, नंबर है, जरूर सहयोग करें। मेरा कोई दबाव नहीं है, प्रार्थना थी। ओम नमो नारायण, ओम नमो।